हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर नवल पटेल, डर्मेटोलॉजिस्ट एवं हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन Aura Clinic Raigarh, Chhattisgarh. इस टॉपिक में किसी भी प्रकार के कोई ट्रीटमेंट के बारे में बात नहीं करने वाला हूँ। इस टॉपिक में कुछ फैसिलिटीज़ जो मेरे क्लिनिक में अवेलेबल हैं उनके बारे में आपको मैं अवगत कराने वाला हूँ। मेरे क्लिनिक में हेयर से रिलेटेड बहुत सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, जिनको आप क्लिनिक में आ करके या व्हाट्सअप नंबर है आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, उनसे पूछ करके ले सकते हैं। सबसे पहला चीज़ है जो हेयर लॉस का ट्रीटमेंट। हेयर लॉस चाहे वो थायराइड से हो, एनीमिया की कमी के कारण हो, या न्यूट्रिशन खान पान की कमी के कारण हो, या एजिंग ज़्यादा हो गया है, प्रदूषण के कारण हो गया है, इन सब के कारण में अगर हेयर लॉस हो गया है तो उसके लिए आप थेरेपी ले सकते हैं। दूसरा चीज़ है कि हेयर से रिलेटेड, गंजेपन से रिलेटेड किसी भी प्रकार के लिए इंजेक्शन वाली थेरेपी, I L S जिनको बोलते हैं, वो थेरेपी हमारे क्लिनिक में अवेलेबल है। तीसरा चीज़ है P R P, platelet rich plasma therapy. यह क्लिनिक में ब्लड से बनाया जाता है और ये थेरेपी हमारे क्लिनिक में अवेलेबल है। चौथा ट्रीटमेंट है मीजोथेरेपी। हेयर के ग्रोथ के लिए जो बाल बेजान हो गए हैं, बाल ख़राब हो गए हैं या नए बाल को उगाने के लिए मीजोथेरेपी का उपयोग होता है, ये हमारे क्लिनिक में उपलब्ध है। ये तो हो गए हेयर ग्रोथ के लिए। इसके अलावा जिनका गंजापन हो गया है, बाल किसी भी तरीके से ट्रीटमेंट से नहीं आ रहे हैं, उनके लिए हेयर ट्रांसप्लांट, F U E technique और F U T F U T technique दोनों तरीके से अवेलेबल है। लेकिन एफ यू ई ज़्यादा सक्सेसफुल, कम दर्द वाला चीज़ होता है। इसके अलावा हेयर का रिडक्शन, मतलब ये हेयर ग्रोथ के अलावा भी हेयर को हमारे बॉडी में जब अनवांटेड हेयर हो जाते हैं, स्पेशली फीमेल्स में, मूंछ में, दाढ़ी में, साइड एरिया में, तो उन, उनको हम अनवांटेड हेयर बोलते हैं। उन अनवांटेड हेयर को आप लेज़र मशीन के थ्रू बहुत ही सेफ्टी से और सेफ तरीके से बिना किसी नुकसान के उसका आप रिडक्शन धीरे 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 उसका रिमूवल करा सकते हैं। तो ये हो गई हेयर से रिलेटेड थेरेपी के बारे में। दूसरा जो मेन थेरेपी होता है वो है मुहासे। आपने देखा होगा कि कई लोगों के में मुहासे बड़े-बड़े लाल दाने और ऐसे मुहासे हो जाते हैं जिनके कारण उनसे गड्ढे हो जाते हैं और वो ठीक नहीं होते हैं। बहुत लोग इसके लिए बहुत सारे कैप्सूल, खतरनाक कैप्सूल आइसोट्रेटिनोइन या बहुत सारे ऐसे केमिकल, सिरप, साफ़ी सिरप ये लेते रहते हैं। तो मेरा सुझाव यही है कि इन ट्रीटमेंट्स को लेने से पहले या उनसे ज़्यादा बेटर थेरेपी जैसे लेज़र अवेलेबल है। लेज़र नाम सुनने से बहुत लोग डर जाते हैं, लेकिन लेज़र बहुत ही ज़्यादा सेफ़ और इफ़ेक्टिव है। तो अगर आपके मुहासे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं मेडिसिन से तो आप लेज़र ट्रीटमेंट लें। लेज़र ट्रीटमेंट के साथ में कुछ कुछ ऑइंटमेंट, सनस्क्रीन आप लगा सकते हैं। तीसरा थेरेपी जो मेरे क्लिनिक में अवेलेबल है वो है टैटू का रिमूवल। अगर आपके बॉडी में किसी प्रकार का ग्रीन, ब्लैक, रेड टाइप का टैटू है तो उस टैटू को लेज़र से बिना स्कार के आप रिमूव करा सकते हैं।
चौथा मेजर पार्ट है कि मुहासे के बाद आपने देखा होगा, मुहासे के बाद में चेहरे में बहुत सारे गड्ढे हो जाते हैं। गड्ढे के लिए बहुत सारे ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं, जैसे T C A cross, phenol cross, C O two laser, micro needling, subcision या माइक्रो नीडल आर एफ मशीन, सारी प्रकार की फैसिलिटीज़ हमारे क्लिनिक में अवेलेबल हैं। इनके अलावा चेहरे में दाग धब्बे, झाई, मुहासे के बाद में जो काले दाग हो जाते हैं या चेहरा बहुत ज़्यादा डल हो जाता है, ड्राई हो जाता है, इनके लिए डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के पील, ये पील्स केमिकल पील्स भी हो सकते हैं, नॉर्मल पील भी हो सकते हैं, लिक्विड पील हो सकते हैं। ये सारे पील अगर आप एक डर्मेटोलॉजिस्ट के कंसल्ट में करा रहे हैं तो बहुत ही सेफ होते हैं। बहुत सारे पेशेंट अभी भी आके बोलते हैं कि सर ये केमिकल वर्ड, केमिकल पील है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये बहुत कोई केमिकल है। नाम इसको इसलिए दिया गया है क्योंकि एक प्रॉपर वे में आपके डैमेज स्किन को निकालता है और फ्रेश स्किन आ जाती है। इसे कभी भी आपकी स्किन बर्न नहीं होती है, बहुत ही सेफ है, तो आप पील्स करा सकते हैं। इसके अलावा derma pen, derma roller, microdermabrasion machine और स्किन और हेयर से रिलेटेड समस्त प्रकार की फैसिलिटी मेरे क्लिनिक में अवेलेबल है। तो इन ट्रीटमेंट के लिए आप मेरे क्लिनिक में आके कंसल्ट कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं, या कोई इन्फॉर्मेशन आपको लगता है तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज करके पूछ सकते हैं। Thank you.
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को हिट करें।